Welcome back friends इस वीडियो में देखेंगे PEN culture. PEN culture क्या होता है, इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है और ये कैसे डिफरेंट है, अलग है किससे, cage culture से। वैसे cage culture का जो टॉपिक है हम पहले ही देख चुके हैं, तो आप जाके चैनल पे देख सकते हो और बहुत सारे वीडियोस Fisheries से बन चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। PEN culture क्या होता है? तो PEN culture और जो cage culture है वो दोनों टाइप है किसके, enclosure culture के टाइप हैं। तो जो enclosure culture क्या है, enclosure में आप कह सकते हो कि एक इनक्लोज एरिया में किसी चीज़ को जब ग्रो किया जा रहा है, यानी कि यहाँ पे फ़िश की बात हो रही है तो फ़िश को कल्चर्ड किया जाता है एक इनक्लोज एरिया में, तो वो इनक्लोज culture कहलाता है या enclosure culture कहलाता है। तो यहाँ पे जो cage culture और PEN culture है दोनों एक इनक्लोज एरिया में होते हैं और इसीलिए ये टाइप है किसके, enclosure culture के। यहाँ पे जो एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म है एक कैदी की तरह, यहाँ, यहाँ पे कैपेटिव विथ इन इनक्लोज स्पेस, एक इनक्लोज स्पेस में, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे cage culture में था कि एक केज बनाया जाता था, वो चाहे क्यूबॉइड शेप का हो या फिर वो रेक्टेंगल या सर्कुलर शेप का हो, तो इस तरीके से इसमें फिश को ग्रो किया जाता था। और इसी तरीके से ये तो आपका केज हो गया, तो एक इनक्लोज एरिया है, कैसा है, इनक्लोज एरिया है, और ये रिवर में इस तरीके से रख दिया जाता है, तो ये रिवर है। तो यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी जैसे यहाँ पे देखिए एक ये cage culture हो गया, केज का एग्जाम्पल, और PEN culture में जिस रिवर फ्लो कर रही है तो यहाँ पे एक barrier बना दिया जाता है और एक barrier बना दिया जाता है, तो ये हो गया इस तरीके से। तो यहाँ पे ये पॉइंट नोट करने की बात है कि यहाँ पे ऑर्गेनिज्म को उस केज में ग्रो किया जाता है, क्लोज स्पेस में ग्रो किया जाता है और मेंटेन रखा जाता है कि पानी का फ्री एक्सचेंज हो, free exchange of water maintain रहे, तो इस बात का ध्यान रखा जाता है दोनों पेज कल्चर और PEN culture और cage culture में। ठीक है, कैसे डिफरेंट अलग है cage culture किससे, PEN culture से। तो जो cage culture है वो टोटली इंक्लोज्ड है, मतलब कि चारों तरफ से वो बंद है, पैक है, एक क्यूबाइड के जैसा या फिर एक रेक्टेंगुलर जो होता है वैसे है। तो जैसे पूरे अपर साइड से भी मेस लगा हुआ है या इस साइड से भी मेस लगा हुआ है, डाउन साइड से भी मेस लगा रहता है, नेट लगा रहता है, तो इस तरीके से पूरा इनक्लोज्ड है। वहीं जो PEN culture है तो इसका या तो एक साइड इनक्लोज होगा, जैसे कि इसमें PEN culture में होता है कि रिवर का बेस, रिवर का जैसे ये पेन लगा दिया जाता है, एक barrier लगा जाता है, दिया जाता है, या तो वो नेट का होगा या फिर वो बम्बू का होगा, बम्बू फेंसेस होंगे इस तरीके से। तो ये बस एक, एक या दो तरफ से होंगे या फिर अपर साइड से भी कभी-कभी हो सकता है। लेकिन ये जो डाउन साइड से है, डाउन साइड से केवल रिवर का बॉटम होगा जो रिवर का बॉटम होगा या फिर सी का बॉटम होगा, वहाँ पे, यहाँ पे मेस या नेट नहीं होगा। तो इस तरीके से आपका ये PEN culture होता है। तो ये पूरी तरीके से cage culture कवर होता है, लेकिन PEN culture पूरी तरीके से कवर नहीं होता है, इसका ये फ्री स्पेस रहता है नीचे से, कभी-कभी ऊपर से भी फ्री स्पेस रहता है। तो इस तरीके से PEN culture cage culture से डिफरेंट है। कैसे बनाया जाता है पेन, तो कैसे बनाया जाता है, तो ये थोड़ा सा जो पैसे पहले बम्बू के फेंसेस का यूज़ किया जाता था, ट्रेडिशनल जो रूप था कि बम्बू को यूज किया जाता था, बम्बू का पतला पतला स्टिक जैसा काट के उसका फेंसेस बनाया जाता था। अब वही जो ओल्ड पैटर्न है उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया गया है। अब उसकी जगह नायलॉन को या फिर पॉलीइथाइलिन मेस नेट को यूज किया जाता है। अब जो the net था अटैच होता था to a part of set every few metre and bottom of a net is pin to pin to substrate with long wooden pegs. जैसे कि यहाँ पे नेट को जैसे जब जैसे पानी में लगा लगाएँगे, जैसे कि रिवर में नेट को लगा रहे हैं तो उसको सपोर्ट चाहिए, तो वहाँ पे हर एक फ्यू मीटर पे सपोर्ट रहता था पिलर का, या फिर आ, पिलर का रहेगा, या फिर बड़े-बड़े स्टोन रहेंगे बॉटम में, बड़े-बड़े स्टोन रहेंगे, तो उसको एक तरीके से सपोर्ट रखा जाता है बॉटम में। पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। The nets are attach to part set every few metre. एक पार्ट सेट किया जाता है रिवर में, जिधर जिधर आपको pens को सेट करना उधर, और उसी से आपको जो नेट है अटैच किया जा करते हैं। Bottom of nets is pinned to substrate with long wooden pegs. तो एक जैसे बॉटम में कुछ सबट्रेक्ट रहेंगे तो उसमें बड़े-बड़े वुडन के पेजेस होते, जैसे किल्ली जैसा या फिर कह सकते हैं कि खूंटा, उस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर बना के जो नेट को है बॉटम से अटैच कर दिया जाता है ताकि वो ऊपर से खुले, जिससे निकले ना या उधर ना जाए, ठीक है। Buttressing may be use to strengthen the structure expose area. तो उसमें जैसे कि इसको और स्ट्रेंथन करने के लिए कुछ और स्ट्रक्चर बनाए जाते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे ये आपका रिवर है और ये नेट लगा दिए हम लोग, ये नेट है, तो नीचे यहाँ पे कुछ सबट्रैक्ट एरिया है यहाँ पे, तो इसमें वुडन के पिन यहाँ पे लगा देते हैं कि बॉटम से अटैच रहे। और कभी-कभी जो नेट है उसको या क्ले से या फिर मड से दबा दिया जाता है अच्छे से, भारी चीज़ से, किसी चीज़ से या फिर सिंकर से। और जो ऊपर में, ऊपर में भी फ्लोट, जो फ्लो करने के लिए फ्लोटर लगाया जाता है वो भी लगा सकते हैं ऊपर में। ये लगा है वर्टिकल में, वर्टिकल साइड में, फिगर बन नहीं रहा है लेकिन वर्टिकल साइड में वर्टिकली लगा है। और बीच-बीच में कहीं कहीं इस तरीके से हर मीटर की दूरी पर पिलर लगा दिया जाता है ताकि जैसे पानी का फ्लो हो तो नेट को ज़्यादा दिक्कत ना हो, फटे नहीं और प्रॉपर सपोर्ट मिले। इस तरीके से दूसरे साइड भी ऐसे ही किया जाता है, लेकिन बॉटम में ऐसा नहीं रहता है क्योंकि पेन वाले में तो बॉटम में ओपन रहता है ना, तो ऐसा ही कुछ है।
तो ये हो गया, ठीक है। कहाँ पे बनाया जाता है पेन, कहाँ पे बिल्ड किया जाता है? तो यूजली बिल्ड किया जाता है, बनाया जाता है सॉलो वाटर में, जहाँ पे छिछला पानी हो वहाँ पे तीन से पाँच मीटर डीप गहरा हो और दो से सात हेक्टेयर की साइज हो। कहीं अमेरिका में या जापान में इससे बहुत हेक्टेयर के मतलब कि बहुत ज़्यादा एरिया में भी बनाए जाते हैं, लेकिन अक्सर तीन से पाँच मीटर डीप गहराई में और दो से सात हेक्टेयर के होते हैं। Area with too much silt या फिर decomposing organic matter should be avoided. इसमें जो जहाँ पे ज़्यादा सिल्ट हो जाती, जहाँ पे ज़्यादा बालू मिट्टी इकट्ठा हो, ऐसा कुछ एरिया है तो उसको अवॉइड किया जाता है। डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिक मैटर है तो उसको भी वैसे एरिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा है ऐसा कुछ तो उसको अवॉइड किया जाता है उस एरिया को, वहाँ पे पेन नहीं बनाया जा सकता। Bottom should be muddy clay, clay loam and sandy mud होना चाहिए, ज़्यादा नहीं बस थोड़ा अमाउंट में। Flow of water should be zero point two to zero point five metre per second इतना होना चाहिए। सॉफ्ट सब्सट्रेट जो होते हैं वो प्रीफरेबल होते हैं। तो इस तरीके से ऐसे एरिया में बनाते हैं pens को। कितने टाइप के barrier होते हैं इसमें? तो जो barrier होते हैं इसमें generally one series of barrier और दो, दो टू सीरीज ऑफ barrier. तो जो वन सीरीज ऑफ barrier कहाँ होता है, जहाँ पे एक्वाटिक बॉडी का ब्लाइंड एंड होता है, जैसे कि एक तरफ से पानी फ्लो कर रहा है और दूसरे तरीके से बंद हो गया है, आगे जा ना रहा और उसका एंडिंग हो गई। जैसे कि ये रिवर का पानी इधर से आ रहा है, जैसे कि इधर से पानी आ रहा है और जा रहा है, यहाँ पे पूरा ब्लाइंड है, यहाँ से आगे पानी नहीं जा रहा, तो इस तरीके से ब्लाइंड स्पेस हो गया। तो एक वन सीरीज ऑफ barrier लगाया जाएगा, एक तरफ केवल barrier लगाया जाएगा। वहीं टू सीरीज ऑफ barrier वहाँ पे लगाया जाता है कि ये पूरा पानी बहते जा रहा है, बहते जा रहा है, तो बीच में आप यहाँ पे barrier लगा दिए, इसका कोई ब्लाइंड जैसे होता है ब्लाइंड एंडिंग नहीं है, तो यहाँ पे दो pens बनाने पड़ेंगे ऐसे करके। तो ये तो हो गया वन सीरीज ऑफ barrier या टू सीरीज ऑफ barrier. तो टू सीरीज ऑफ barrier कहाँ है, जहाँ कंटिन्यूस फ्लो ऑफ वाटर होता है। Barrier भी टाइप, barrier के जो है उसके भी कई टाइप हैं। तो जो फर्स्ट है साइट डिपेंडेंट। अब जहाँ पे बना रहे हो pens वहाँ क्या कैसा, जैसे कि कौन कौन सी चीज़ें मिल जा रही हैं उसके हिसाब से, जैसे स्टोन हो गया तो स्टोन से भी barrier बना सकते हैं, मड हो गया, क्ले हो गया, या फिर बड़े बड़े स्टील्स के जो पाइप होते हैं या कुछ भी हो गया तो उस चीज़ से बनाते हैं barrier. और वहीं यहाँ पे दूसरा टाइप है वायर मेश barrier, यहाँ पे वायर का यूज किया जाता है barrier बनाने के लिए। और सेकंड है, थर्ड है नायलॉन नेट barrier. तो यहाँ पे नायलॉन का यूज किया जाता है, नायलॉन के नेट का यूज किया जाता है barrier बनाने के लिए। Enclosure के भी टाइप हैं, enclosure के टाइप है। फर्स्ट है कि बम्बू स्केफोल्डिंग enclosure, यहाँ पे बम्बू का यूज किया जाता है। जैसे पुराने ज़माने में बम्बू के फेंसेस बनाए जाते थे, तो यहाँ पे बम्बू के फेंसेस इस तरीके से बनाए जाते हैं।
उन, उनके बीच की गैप की दूरी जो होती है, जैसे कि दूरी है, एक बम्बू है, ये वाला, दूसरे का बम्बू है तो उसमें बहुत कम कम की दूरी रहती है ताकि मछलियाँ बाहर ना निकल सकें। सेंटीमीटर की कुछ दूरी रहती है। तो इस तरीके से बम्बू फेंसेस बनाए जाते हैं तो इस तरीके के एक enclosure बनाया जाता है। ऐसे दोनों तरफ़ लगा देंगे। फ्लोटिंग नेट enclosure, यहाँ पे नेट का यूज़ किया जाता है, वो जो फ्लोट करता रहे, ऊपर से फ्लोटर लगा दिया जाएगा, नीचे से सिंकर लगा दिया जाएगा और बीच बीच में पोल लगा दिया जाता है, ठीक है। तो ये जैसे नेट है, इस तरीके से नेट है, ऊपर से फ्लोटर लगा दिया जाता है और नीचे से सिंकर, और बीच में हो सकता है कभी पोल भी लगा जा लगा सकते हैं। तो इस तरीके से फ्लोटिंग नेट enclosure भी बनाया जाता है। Single layered pens nylon webbing, इस यहाँ पे नायलॉन के जो धागे होते हैं उसका यूज किया जाता है एक enclosure बनाने के लिए, तो सिंगल लेयर्ड में बनाया जाता है। डबल लेयर्ड पेन, यहाँ पे डबल लेयर में यहाँ पे एक पहले यहाँ पे नेट का यूज किया जाता है, फर्स्ट लेयर के लिए नेट का यूज किया जाता है, और फिर उसके बाद से बम्बू के फेंचेस का यूज किया जाता है सेकेंड लेयर के लिए, बाहर बाहर से बम्बू के फेंचेस। इसमें जो अभी जो कल्चर करने के लिए छोटे-छोटे जैसे एग है, फ्राई हैं, उनको रखा जाता है ताकि आगे जाके उसको ट्रांसफ़र किया जा, जा सके बड़े-बड़े एरिया में। तो इस तरीके से डबल लेयर PEN culture होता है। फर्स्ट नेट का यूज किया जाता है, फिर इसके बाद से बम्बू के फेंसेस का यूज किया जाता है। स्टॉकिंग डेंसिटी क्या है फिर जो PEN culture में, तो जो स्टॉकिंग डेंसिटी है जनरली जो है वो है दस से सौ सौ इंडिविजुअल पर इंडिविजुअल पर मीटर स्क्वायर में। तो स्टॉकिंग डेंसिटी है इतनी, क्या है स्टॉकिंग डेंसिटी, ठीक है। अब इसके जो मेरिट और डीमेरिट क्या है, तो जो मेरिट है कि मोर देन जितना अरेंज करते हैं उससे ज़्यादा प्रोडक्शन मिलता है लिमिटेड स्पेस में, एक लिमिटेड स्पेस में, ठीक है। नॉन स्टॉप प्रोसेस है क्योंकि यहाँ पे रेगुलर फ्लो ऑफ वाटर होता है और चलता रहता है, तो नॉन स्टॉप प्रोसेस है। एक जैसे cage culture में थोड़ा सा दिक्कत होती है, लेकिन यहाँ पे जो PEN culture है इसमें पानी लगातार फ्लो करता रहता है, तो नॉन स्टॉप प्रोसेस है। No danger for mass mortality, तो यहाँ पे ज़्यादा डेंजर नहीं होता कि ज़्यादा से ज़्यादा मछलियाँ मर जाएँगी, तो ऐसा डेंजर नहीं होता है क्योंकि जितने सारे पॉइजनस चीज़ें हैं वो निकल जाती हैं अक्सर, जैसे कि फिशेस की जो जैसे कि जो अन्य चीज़ें जो एक्सक्रीटा है, जो जैसे कि अगर फिश मर जाती है या फिर जो अपना फीसल मैटर निकालती हैं, जैसे कि अमोनिया वमोनिया ये सब चीज़ें हैं, तो वो पानी के साथ बह जाता है, तो ज़्यादा डेंजर नहीं होता और मास मोर्टेलिटी नहीं होती। It reduces over exploitation of a fry, तो इस तरीके से कुछ मेरिट है इसके। और जो डीमेरिट है कि nylon webbing cut some species, जो नायलॉन के वेब यूज़ किए जाते हैं तो इसमें कुछ जो है फिशेस हैं, क्रेप्स हैं, वो कट जाते हैं। टेरेस्ट्रियल इंसेक्ट भी यहाँ पे सेंटर ले लेते हैं और हर एक फ़िश के लिए सूटेबल मेथड नहीं है, ठीक है। Restricted to a lentic water, ज़्यादातर ये पॉन्ड में और जो पानी रुका हुआ होता है, जैसे लेक है, पॉन्ड है, और उन चीज़ों में ज़्यादा PEN culture होता है और फ्लोइंग वाटर में नहीं हो पाता ज़्यादातर। ये अब अबॉन्डेंस ऑफ वीड, कभी कभी जो एरिया है जैसे कि पेन बस दो साइड से गिरा होता है, बाकी सब तो रिवर का ही और ऐसा एरिया है, तो वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा घास ग्रो कर जाती हैं और घास की वजह से ज़्यादा अमाउंट में नुकसान भी हो जाता है। तो इस तरीके से इसके मेरिट और demerit है।